मश्कार दोस्तो फ्लेश अकेडमी चैनल में आप सब का स्वागत है आज हम लोग नया टॉपिक देखने जा रहें बहुत ही इंपोर्टेंट नाम है बायो मॉलीक्यूल जेही वाले बच्चों के लिए एक कोशन पक्का है और नीट वालों के लिए वरदान है ठीक है दो गलत फह्मिया बच्चों को होती है यह वाले बच्चों को जलत फह्मिय होंता है कि यह तो pen of अपनापनसा लगेगा चैमीस्ट्री लगने लगेगी समझ आरी बात तो उनका डर तो तो प्यारे वच्छो बायो मॉली के लिए स्टार्ट करने जा रहे हैं यहाँ पर भी अपना सपोर्ट दिखा है ठीक है कि नहीं यहाँ पर मैं केमिस्ट्री से रिलिटेड कुछ कुछ मीम शेयर कर रहा होता हूं यह मेरा यूट्यूब है इस चैनल पर अगर अभी तक सब्सक आपने इनको सुना होगा जाना होगा जैनरली यह लोग क्या होते हैं नेचुर्इल हम लोग को क्या होते हैं बटा मिल जाते हैं नैचूरील एकरिंग्या नेचुरल फ़र्म मीं जीज ए तो हमारे बॉड़ी में अगर लिखवान कोई है तो वो प्रोटीन 25 ऐना कहीं हर हथ तक के सिंथेसिस से कीदिल का बननाग का करता है किसीноट चीज के फंक्षन हॉर्मोन क्या होता है प्रूटीन होता है साप का जहर होटा है यह हमारे बॉडी का है फ्यूल है कुछ बातेें हम लोग विटामिन के भी कर लेंगे और साथ एंसे चाहिएर्थ में लिए कुछ रिलेंट कुछ कुछ होगा उसको भी हम लोग देख लेंगे ठीक है आर्टिकल नंबर फिर्स्ट हम बात करने जा रहे हैं एमीनो एसेड की किसकी बात करेंगे पहरे बच्छों एमीनो एसेड तो एमीनो एसेड होते कौन है एक से चीज है दिखाऊंगे थोड़ा हालका सा जलग सब है ठीक है ठीक है ठीक है चलो अभी खेल शुरू करें ठीक है तो हम लोग आर्टिकल नंबर फर्स्ट क्या देखने वाले बच्चों एमीनो एसेड ठीक एमीनो एसेड की बात करते कौन होते हैं एमीनो एसेड जरह उन पर बात कर लेते हैं तो लिखेंगे देखो एमिनी एसिट्स कौन होता है और गिनिक कंपाउंड्स और गिनिक कंपाउंड्स है विए अमाइन ग्रूप यह याने एनेस्टू अटेच होगा ठीक है और दूसरा क्या अटेच हो सकता है बटा कार्बॉक्सिलिक एसेड दो यह यहने शीओ ओचात्राई हो ध्यान दो यह पास लूण पेए फेंट डिश्टू के पास क्या है बटा लून पेए है तो यह खुद में बहुत अच्छा क्या है बेस है ठीक है यह क्या होता है बेस है धोन पे आप देने वाले होते हैं और सी ओवेश और और नूट्रल हुआ तो इसके अंदर और के सी ओओ ऐस मौ के नंबर अगर वहा तो इसका मतलब एसेडिक पार्ट यहां ज्यादा होगा सी सेव थाटा और बेसिक lot पण ज्यादा होगा ज्यादा होगा और बेसिक पार्ट कब ज्यादा होगा पता है ना ही निचस टूज़ेगा वह prusई最ों से क्य निच से विएवियर हमने डिसाइड किया एनेश टू गुरूप सी ओवेच गूप के बराबर होंगे नंबर में तो न्यूट्रल होगा ज्यादा होगा नहस्टू पार्ट जो है सी ओवेच से ज्यादा होगा तो इस बेशिव किया विटा एमिनेशन वने क्या दी दिया और गिरिक सेविंग अमाइंस ग्रूप एंड कार्बॉक्सिनीक एसे ठीक है कोई सब्सक्राइब इसमें एक सी ओ ओ एच्छ भी अटाच है और इसमें एक एनश टू ग्रूप भी अटाच है ठीक है तो ऐसे ऑर गीनिक कंपाॉप्ड को क्या बोला जाता है एमिनो आपको जो बाइवपी क्लासिफिकेशन करते हैं क्लासिफिकेशन करते हैं तो अगला यह वह वह बताने जा रहा हूं टाइट सोफ एमीनो एसिद क्या बेट टाइप सफ एमीनो एसिद टाइप्स और एमीनो एसिद तेक है गौर से देखिएगा लिखना मत एने श्टू जो है यह देखो यह हो गया यह हो गया आप यह हो गया सी ओपना यह में फंक्शनल ग्रूप यह कारबन एलफा कारबन पर अटेच अमोनिया ग्रूप है यहां पर इसको बोलते हैं एलफा एमिनो एसेट क्या बोलती पब्लिक अभी देखो यह सी ओवाएच है ठीक है यह सी एच इसके साथ अलकिल ग्रूप है यह दूसरा व कारबन एलफा में फंक्ष्टाव ग्रूप के बगलवाला एलफा यह कौन सा दूसरा कारबन सब्सक्राइब तो यह जो है बीटा एमिन ऐसेड है कौन सा है ठीक वैसी एक दो तीन सी ओ यह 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 आर लगा हुए यह एलफा यह बीटा है और यह गामा पोजिशन है इस गाम अधि ते नेटूरेली आपकेरिंग अधिर्ट हमारे पास लफा यह एलफा यह प्रोटीन्स में मिलने वाला नेटूरल एमिन्यमेंट कौन सा होता है यह इसलिए इस चेप्टर में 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 ली इसे की हम लोग स्टडी करने महीं क्या यह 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 पड़ाऊंगा नसीर्टिव यह दिया हुगा एलफा इमिनो असे पडोसी के पडोसी में अटेच्छ होतों और और नचरीव अमिनो असीड कौन सा होता है तो इसे लिए हम लोगे स्ट्रों में कौन सा पढ़ेंगे रहें अपुर्टी करने वाद गोलो काम पच्चीज है के और सबसे अंदर सबसे में अब अब इस इसटों थे अब दो यह कंफाम है कि तो टूटल सभी किसे मिलतें वह दूते यह दो तरीके के होते हैं एक होता है और दूसरा यह होता है क्यों और थे कैनोट वी प्र आूट वी सिंथेस्ट फुल दे बाइद एक मौद्टी में इसका से अपन नहीं कर सकते कैसे करेंगे है ना डायेट के तरूं किसके तरूं डायेट के थों ठीक करना पड़ेगा तो मस्ट भी मॉस्ट भी ओप्टें थ्यूं डय और यहां क्या लिख सकता हूं में, यहां क्या लिख सकता हूं है, सबसे पहली प्रोपर्टी से उनको जानेंगे सबसे पहली प्रोपर्टी हम देखेंगे प्रोपर्टी क्या होते हैं नहीं होते हैं उसको जानेंगे चौता हम लोग देखेंगे प्रेप्टाइड लिंकेज क्या होता है और पांचना हम लोग देखेंगे प्रोपर्टी हम लोग देखेंगे श्टीयों के विस्ट्री और अलफा ऐमीनो इसीड की स्टीरियो देखेंगे इसमें all the standard amino acid show L configuration all are natural है अब इस बात का मतलब क्या है L configuration गोलने का मतलब क्या है ध्यान दो हम लोग alpha amino acid की बात कर रहें पहरे बच्छों रहे हैं की नीगे alpha amino acid में क्या होता है ठीक है यह देखो alpha amino acid ना ऐसे बनाया जाता है ठीक है इस projection में COOH जो main functional group है वो और यह group का फरग होगा amino acid कौन होते हैं जरा मैं उस चीज को एक बार आपको बता देता हूं यह देखो यह हो गया COOH ठीक है और यह हो गया सारे amino acid में इस group का ही फरक है यही group बस चेंज होगा समझने बात को जैसे ग्लाइसीन में hydrogen आ जाएगा एलिनीन में CH3 आ जाएगा तो यह वाला ग्रूप बस सब में चेंज होगा ठीक है इधर hydrogen और NH2 रहते हैं अब ऐसे प्रोजेक्शन में आपको इस बात का ध्यान रखना होगा कि COOH को कहीं पर मत रख देना COOH और number of carbon ज्यादा से ज्यादा वर्टिकल लाइन में आपको रखने होते हैं इस चीज़ का बस ध्यान रख लेना यह हमारे पास में कौन होते हैं बेटा है मिले अच्छा हमको कौन से position में पढ़ना है यह में फंक्शनल ग्रूप है अरे यह में अच्छनल लगा है तो अलफा कार्बन में लगा हुआ एनस्टू ग्रूप यह कौन सा है यह बात क्लियर क्योंकि यह अलफा एमिनो इसी डू ग्रूप जो है लेफ्ट साइड में लखा हुआ थो इसको मैं बोलता हूँ इसका दूसरा प्रोजेक्शन देख लेते हैं इसी का अगर मिरुदिनेज बनाऊंगा तो क्या होगा विटा सी ओव और यह हो जाए का आर और यह हाइड्रोजन हो गया इधर और यह हो गया इस वोल बात क्लियर यह यह एनस्टू ग्रूप दाहीं तरफ दाहीं तरफ दाहीं मतलब है इसने इसको बोलते हैं क्या होता है और यह जो इसको सिंटेशाइस करना पड़ता है इसका मतलब क्या समझें कैसे बोलना है वेटा पोजीशन के बेसिस पर एनस्टू जिस कारवन पर लगा हुआ हूँ तो सारे एलफा अलफा-एमिनो असेट में कौनसा हो अलड़ना यह सेड़ली यह सब्सक्राइब कर लिए सेथा है वालन पर वाल तो आपको यह समंझारा हूँ वह हूं पर आहिए-ग्रफा-इमीन ऐसेड नो डूट नेचुरली आजिए-पलते लेकिन अलफा ने पर लीफा कर लिए अधि जैसे मैं आपको भविष्ण में पढ़ाऊंगा तो आपने सुना होगा एल ग्लुकोज और डी ग्लुकोज एल फ्रक्टोज और डी फ्रक्टोज ठीक है अगर पढ़े होगे ढ़त से तो तो एल फॉर्म किसका एग्जिस्ट करता है नाचुरिली एमिनाइसिट है और कार्भो इकाऊद के देखेंगे नम्बर सेकेंड ओप्तीकल एक्टिविटी भेमिनो खिआवकि है अमिनाइसिट्स की अप्टीकल एक्टीविटी ऑप्तीकल एक्टीविटी को मतलब मेल अगर अगर अब्टीकल एक्टिविटी और तो जिनके पर सेंटर या है जैन कह Kalis तो मैं लिख सकता हूं All naturally occurring alpha amino acid are optically active since the alpha carbon atom is asymmetric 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 बोलने का मतला chiral carbon ठीक है asymmetric बोलने का मतलाब समझो chiral carbon बोलने का मतलाब समझो एक carbon जिसके चारो हाथ पर अलगल हो उसको क्या बुलते हैं विठा chiral carbon बुलते हैं और ऐसा carbon optically active हो ठीक है Soni इदर ध्यान दे All naturally occurring alpha alpha amino acid optically active since the alpha carbon atom is asymmetric क्यों उसमें chiral carbon मिल रहा है तो इसमें सारे amino acid क्या होते है optically active होते है except कि इसको छोड़कर के बात को समझते है glycine को छोड़कर के यह आर कुछ भी हो सकता है अब यह क्या होगा मैं आली आपको बता दो amino acid यान रखना अपने आंपे tough का में optically active क्या होगा optically active glycine की बात करते है तो glycine में क्या है यह जो आर होता ना आर के जगा hydrogen fit कर देते है पुराना पॉल्टिकाल के सिसके LED fit कर देते है आर निकालके hydrogen hydrogen है periodic table का आवारा धिट रंबिर सार्थ समझभारी बात आखा करेगा यह कारी करेगा वह एक्टिंग करेगा तो यह देखो यह हो गया NH2 यह हो गया COOH तो बात समझ में आ रहा है optical activity को खतम करते है खता ताटा बाइबाइबाइबाइबाइबाइब और glycine यह optically होता है इनदिग तो 20 alpha amino acid गोलतो या L amino acid में से 19 जो होते हैं optically active होते हैं एक नलायक होता है एक धीट होता है वह कोने आखा काम को चीज है सबको अच्छन समझ में आ रहा है जल्दी लिख दो properties of amino acid में अगी property है amino acid show dipolar ionic nature अब dipolar ionic nature बुलने का मतलब क्या ज़रा समझा मैंने यहां पर लिख दिया NH2 यह हो गया CH यह हो गया alkyl group यह हो गया COOH amino acid को आशे लिखा amino acid में COOH जो part होता है यह acidic part है क्या है बटा acidic part hydrogen देता है और NH2 के पास lone pair होता है क्या होता है lone pair तो यह हमारे पास basic part है क्या है basic part अब acid base जब भी मिलते हैं तो वहाँ neutralization reaction होती है acid base reaction उसको बुलते है acid or base मिलकर के नहां और और बना लेते हैं अब acid के खास बाद होती है यह H plus देता है अब इनको ना दूसरे species की ज़रुरत नहीं यही यही खेल हो जाएगा यहां से यह H plus देदेगा है ना और यह H plus जुड़ करके NH2 में attach कर जाएगा अब यहां अगर acid base intramolecular acid base reaction होती है तो acid base reaction होने के बाद में देखो क्या बनता है यहां हो जाएगा NH3 plus अब nitrogen जब 4 bond बनाता है तो plus 4 जल जलता है और यहां हो जाएगा CH और यह हो गया R और यह हो गया COO- यह देखो यह anionic part है कौनसा part है? और यह वाला कौनसा है? कौनसा पेटा? तो एक ही molecule जनरली जो organic molecules होते है तो लोग non-polar होते है क्या होते है? non-polar होते है non-ionic होते है लेकिन H plus donate करने के बाद से यहां पर positive charge और यहां पर negative charge आ चुका है बोलो आया भी है तो positive negative होने की वज़ए से catonic part और anonic part आ गया तो यह आप क्या हो चुका है? polar होते है जैसे salt होते है ionic salt की तरह हो गया organic compound behave कैसा दिखा रहा है ionic salt की तरह behave दिखा रहा है ऐसे iron को बोल आता है sweet iron sweet iron क्या बोलते है इसको sweet iron it behaves like it behaves like ionic salt ठीक ionic salt की तरह कैसे behavior दिखाता बड़ा बात को समझना आप ionic salt वह होते है जो पानी में easily dissolve हो जाते है ionic salt की पहचान है उनको पानी में डाल दो तो हुड़-धुड अलग दबंदम अलग अलग हो जाता है तो isil का मतलब हो तो यह भी क्या होता है soluble in water क्या होता है soluble in water दूसरी property समझो ionic salt जो होते है उनको melt नहीं किया जाता उनकी melting point बहुत हाई होती है कि कोवेलेंट compound होते है यहां यह पिखल जाता है easily क्या हो जाता है और ionic compound easily melt नहीं होते है नमक को पिखला के देखे अरे time है ना पुरसत है मम्मी जूता ले खड़ी है पीछे तुमारे एक्स्परिमेंट के चक्कर में बात समझे हो है क्या बहुत है तो ionic salts जो होते है उनका क्या होता है बहुत high melting point होता है क्या होता है तो इस टाइप से sweet iron या amino acid है इनका भी melting point क्या होता है बहुत है तीसरा point हम लोग समझते है उपर से देखो ionic salt है अब यह cateain इनको आपस में कुप सारे cateain मिल करके किसका फॉर्मेशन करते है क्रिस्टल करते है क्रिस्टल करते है क्रिस्टलाइज किया जा सकता है तो इसका मतलब amino acid twitter form में होने की वज़े क्रिस्टलाइन solid form में मिलता है क्लिस्टलाइन solid form में मिलता है kris்टलाइन solid form में मिलता है यह जहीं समझना आया amino acid हम वो रहे पर शब्द इनके हम लिखते ही है लेकिन naturally कैसे मिलता है naturally यह लोग form में exist करता है कौन बता है amino acid naturally कि कैसे मिलता बता है और अच्छे से बोले तो और अच्छे से बोले तो नहीं है समझें अगरा पॉइंट देखते है फोर्फ प्रोपर्टी प्रोटीन्स आर्डब पॉलीमर ओफ एल्फा अमिन एसेट्स एंड यार कनेक्टेज तो इच अदर भाई प्रप्टाइट लिए अब वह तो प्रफे और प्रफेर करनेज़ humming ए और और शो है और ये हो गयाた है से एस और ऐसे यह वह गया और यह हो गया COO, अरे दिजाएं दमार के लिखाओ, फोलो बात किये रहे, और अपने को क्या, अपने को तो, पानी निकालते ही, यहां से क्या निकालते ही, क्या बन जाएगा, इधर बन जाएगा, यहां क्या हो जाएगा, बताओ, यहां क्या हो जाएगा, बताओ, यहां पर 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 क्या हो जाए अगली प्रोपर्टी हम लोग कैसे बना सकते हैं तो तहला मेतड़ लेखेंगे और तीसरा हम लोग देखेंगे मोस्ट इपोर्टेंट गैब्रियल थेलमाइट सिंथेसिस से नीट 2019 में क्वेश्चन आया हुआ है और यहां से क्वेश्चन आया हुआ है अच्छा यह हमाई इस वाले चेप्टर से पुछा था लेकिन मैंने इसको क्नेक्ट कर दिया किससे सबसे पहला हम लोग देखने जा रहे है क्वेश्चनल ग्रूप है कि इसके बगर वादा जो कार्बन है और यहां पर मैंने है लोग फीक है और यह क्या है बड़ूट अब्टा से और यह क्या है विटां अब इसको बोलता एल्फा ब्रोमो प्रोपेनुइक एसेड जो है इसकी रियक्शन में करा रहा हूं किससे बिटा है नहीं किससे करा रहा हूं अमोनिया एक्सेस में ले लेंगे और साथ में ले लेंगे वाटर तो क्या बने का जड़ा देखना और यहां पर हो जाया था क्या बटा एनेश टू और यह हो जाया का सीओ अब यह बना तो है लेकिन नैचरली कैसे एक्जिस्ट करेगा जुट्राइन के फॉर्म में तो यह ज क्यों हो जडिये और यहां पर क्या हो स्टू और यह बनेचरली के रिएक्षन यह कर एक्षनpoint में टाएनेचरै और और इस तरीके से और ऐसा पॉड़कर के अगर सेलेक्शन हो गया उस दिन चौराहे में खड़े करके मिनको गोली मार देना और ज़रूरी और पूरे साल भर में और यहां कुछ मेकैनिसम में आपको बताने जा रहा हूं वह क्या होता है क्या हैं की मेकैनिसम क्या हैं देखो समझो की है और यह क्या है और हैं एफ ऐस्ति आ्मोनिया वह अंत्यार नोनीय बहुत अच्छा बेस क्या सबसे पहले यहां acid-base reaction होगी कौनसी reaction होगी acid-base reaction में होगा क्या पहले बुच्चों गौर से देखना यह जो lone pair है यह वाला bond होगा break और इतिहास गवा है कसम उडान छनले की जब भी कोई bond break होता है तो जरूर नया bond कहीं नहीं चुपके-चुपके यह वाला bond होता है यह वाला bond होता है यह वाला bond ब्रेक कैसे होगा जोड़ा देखना तो दल्ती कर गए अपन लोग फिर से देखना प्यारे बद्चों यहां पर यह lone pair क्या करेगा यह वाला bond होगा ब्रेक मूर एक्ट्रो नेगेटिव सी ओ ग्रूप है और यहां पर बन जाएगा और यहां बन जाएगा और यहां हो जाएगा एक अब यहां दूसरा आ जाता है इस बार मेकैनिजम एसे एसेंट टू होगी क्या होगी बटा एसेंट टू मेकैनिजम में क्या होगा यह लोन पेर यहां अटैक करके बॉन फॉर्म करेगा साइमल्टेनिजम यह वाला बॉन क्या होगा और ब्रूमीन वहां से पहली उर्षद में निकल लेता है व्लबाद समझ में आ रहे और यहां पर क्या बन जाएगा और यहां एनेश त्री यहां जोड़कर के एनेश पॉर प्लस बनाएगा यह एनेश थ और यार ऑख यहां जोड़ेगा तो झुल्छें ना समझ ना बात को लिए वाला ऐसा तो नहीं है यह बताना है कि आपकी बस पच्छेंश यह जोड़कि परके बहुत पसंद रहे हैं चलो यहां पर क्या हो जाएगा एनेश त्व और यहां क्या हो जाएगा एनेश तू और तो वाटर में क्या होता है एच प्लस और वाटर कैसे टूटता है एच प्लस और वेच माइनस यह जो ऑफ माइनस है इस एन एच पॉर के साथ अटेक करके एन एच पॉर ओएच बना लेता है और यह हाइड्रोजन कि एक प्लस और यह हो जाएगा और यहां हो जाएगा एन एच तू प्लस और यह हो जागा सब्सक्राइब करने जा रहे हैं और यहां पर क्या है डबल बॉंड यह क्या है अगर नहीं और दूसरा सोडियम साइनाइड नहीं और यहां हो जाएगा और यहां हो जाएगा और यहां हो जाएगा यहां हो जाएगा आर सी लेक्शन देख रहे हैं यहां क्या हो जाएगा और यहां हो जाएगा हैं और साइनट दूसरा और यहां हो जाएगा फिर यह देख रहें हैं अब आगे बढ़ते हैं, C आपको देखने जाने हैं, गैब्रियल थेलमाइट सिंपर्फिस, यह ना, एमाइन्स वाले चेप्टर का पॉर्शन है, मैंने जान बुछ के इसको मिक्स करके यहाँ पर बता है, तो इसमें अमिनो ग्रूप होता है, तो आमाइन्स में जो जो को, C डबल MAand को, घैक है, और यह होगया, L- यह होगया kेप्र, यह होता है, पोटै माइन्स सौल्ट ए, आफ यह थेलमाइट होता है, यह उसका, पोटै शीयम सॉल्ट है क्या है पोटेशियम पोटेशियम सॉल्ट ऑफ थेलमाइट का पोटेशियम सॉल्ट है इसकी रियक्शन हम लोग करा रहे हैं इससे बेटा यह हो जाएगा च्छी यह हो जाएगा च्छी और यह हो जाएगा और यह हो जाएगा तो इसका नाम के लिख सकते हो हुए उठाइल लगा हुआ है इथाइल लगा है एलफा क्लोरो एलफा क्लोरो एसीट हो बात क्लियर है यह सब आई पीस नेविंग इसके बाद वाले यूनिट में और अपन करें इसका रोड नहीं लेना बाकि यह कंपाउंड होते हैं ठीक है यह एथाइल गूरूप लगा इथाइल पॉजिशन में क्लोरो है तो एलफा क्योरो एसीट है अब यहां पर देखो मेकैनिजम कैसे होगा यह जो एन माइनस है इस वाले कार्बन पर अटैक करके बॉंड फॉर्म करेगा और सियल को बॉंड ब्रेक करके निकाल लेगा यह सियल माइनस प्रोटेशियम के साथ की सियल बना करके अलग हो जोन और सी ओ और सिए होगा और यहां पर क्या लगा हुआ है और आगे देखेंगा जनाब अब इसका ना हम लोग है रिकार सब्सक्राइब कर सकते हो बेसिक भी कर सकते हो यहां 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 बहुत आप देखो क्या बन गया एक तो बन गया है यहां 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 पर और और से देखिए घजना, C double bond O, यह हो गया OH, C double bond O, यह हो गया OH, बेंजीन रिंग में, है ना, यह दोनों ग्रूप, simultaneously COOH, COOH लगा रहे, उसको बोला आता है, थैली कैसे, क्या बोला आता है, थैली कैसे, क्या बोलती, थैली कैसे, ठीके, चलो, और दूसरा देख लो, यहां क क्या है बेटा, glycine, बन गया ना amino acid, बन गया ना, बन गया ना, फिर यह sweet करता रहे अपना, sweet, समझना ही बात लगा, अपन टूइट करते, amino acid लो, sweet करते, ठीके, यह sweet करता रहे अपना, और यहां क्या बन गयागा, C2H5OH, ethyl alcohol, ठीके, best method of preparation, क्या है, best method of preparation, यह best method of preparation है amino acid, amino acid आप बन रहे हैं वरी इधाईल एलकों भी बिन रहे हैं ठीक हैं के निई, सीमबा में टाल दो, बेशते जाओं, यहां क्या है